स्वास्थ और संदरी के वीडियोज को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बगल के बेल आइकन को प्लिक कर दे ताकि हमारे आने वाले वीडियोज की अपडेट्स आपको मिलती रहे स्वास्थ और संदरी नमस्कार दोस्तों, स्वास्ति और संदरी में आपका एक बार फिर से स्वागत है आज हम इस वीडियो में बात करेंगे अपने चहरे पर विटामिन E के साथ शहद लगाने के कुछ पहतर इन फायदों के बारे में वैसे तो विटामिन E और शहद दोनों ही स्किन के लिए काफी फायदे मन माने जाते हैं लेकिन जब दोनों को एक साथ मिला कर लगाया जाता है तो इसके फायदे कई गुणा बढ़ जाते हैं विटामिन E का इस्तमाल कई सारे ब्यूटि प्रोडक्ट्स में किया जाता है विटामिन E तोचा को हाइडरेट कर उसकी नमी को लॉक कर देता है जिससे तोचा ड्राय होने से बची रहती है विटामिन E में एंटी आक्सिडेंट और एंटी इंफ्लेमेटरी प्रोपर्टिज पाय जाता है जो तोचा की रंग और चमो को निखारने और बढ़ती उम्र के लक्षडों को कम करने में काफी सहता करता है विटामिन E का नियमित प्रयोग करने से इसकीन यंग और हल्दी पनी रहती है इसके साथ ही शहत का इस्तमाल इसकीन के रूखे पन को दूर करने के लिए एकने पिंपल की समस्या से छुटकारा पाने के लिए और एंटी एजिंग की समस्या से बचने के लिए खूब किया ज जाता है शहद में एंटी माक्रोबियल और एंटी इंफ्लेमेट्रिकोड पाय जाता है जो स्कीन को एक्सफोलियेट कर एक्निवा पिंपल जैसे समस्याओं को दूर करने में मदद करता है नियमित शहद के इस्तमाल से आपको हेल्दी जवां और ग्लोइंग स्कीन मिलती है इसके लिए एक बॉल में पाल से इच्छे विटामिन ए कैपसूल का ओयल ले ले इसके बाद इसमें एक चमच शहर डाल कर अच्छे से मिक्स कर ले जब यह अच्छे से मिक्स हो जाए तब इसे किसी टीबी में भर कर स्टोर कर ले अब यह विटामिन ए और शेहत का पैक अस्तमाल में लाने के लिए तयार हो चुका है रोजाना रात में सोने से पहले इसे लगाने से बहतर रिजल्ट मिलेंगे इसे लगाने के लिए अपने चेहरे को गीले तोली के सहाथा से साफ कर ले इसके बाद इसे लेकर डब डब करते हुए अपने पूरे चेहरे पर अपलाई कर ले इसके बाद उंगलियों की सहाथा से धीरे धीरे सर्गलर मोशन में चेहरे की मसाज करे फिर ठंडे पानी से धोले नियमित स्पैक का इस्तरमाल करने से जुरियां डार्क स्पोर्ट्स फाइलाइंस धीरे धीरे खत्म होने लगेंगे और चेहरे पर नेचरल गलो आने लगेगा तो फिर आज आपने इस वीडियो में चेहरे पर विटामिन E के साथ शहद लगाने के कुछ बहतरी इन फाइदों के बारे में जाना आशा है आपको हमारे ये वीडियो अवश्य ही पसंद आया होगा हमारे नएने स्वास्ति और संदरी संबंधी जानकारियों को पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लिए तथा हमारी वीडियो पसंद आई होगते से लाइक और शेर जरूर करें ताकि इसी तरह हम नएनी जानकारियां आप तक पहुचाते रहें धन्यवाद